हे गाइस, देखो आज हम एक बैंकिंग सेक्टर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। बैंकिंग सेक्टर के एक छोटे से स्टॉक के बारे में जो कंपनी आया ही था नया नया और चल ही रहा था, लेकिन नुकसान देखने को मिला। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बैंकिंग सेक्टर एक बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करता है हमारी इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में, क्योंकि अगर बैंकिंग सेक्टर नहीं रहेगा तो इकोनॉमिक में थोड़ा बहुत या ज़्यादातर आपको जो है प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। सही है। तो बैंकिंग सेक्टर में जैसे कि सबसे पहले बताऊंगा कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में। देखो ये सबसे बड़ी बैंक तो नहीं है HDFC से, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूँ सबसे ज़्यादा मुनाफा करने वाला अगर कोई बैंक है तो मुझे लगता है कि कोटक महिंद्रा बैंक है। और इस बैंक ने वाकई में कुछ बड़ा मुनाफा कर दिखाया है भाई। ये शेयर का प्राइस केवल देख सकते हैं पहले कितना दो रुपये के आसपास हुआ करता था, आज के रेट में यहाँ पर देख सकते हैं कितना बड़ा मुनाफा आपको देखने को मिला है, लेकिन काफ़ी बड़ा मुनाफा है। लगभग यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एटी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न देखने को मिला भाई। और ये कंपनी कब आई थी तो देख सकते हैं टू थाउजेंड वन में, सोच लो टू थाउजेंड वन में, और अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन है। केवल ट्वेंटी ईयर में, केवल ट्वेंटी ईयर में इस कंपनी ने रिटर्न दिया है एटी थाउजेंड परसेंट का, एटी थाउजेंड परसेंट का। सोचो अगर ट्वेंटी ईयर को हम डिवाइड करते हैं टू से तो हमारे पास आ जाएगा ten year plus ten year आ जाएगा, है कि नहीं, प्लस टेन ईयर। तो हम अगर एटी थाउजेंड को डिवाइड करते हैं भाई टू से तो कितना पर हो जाएगा फोर्टी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न, और फोर्टी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न आपको दस साल में फोर्टी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न मिला। और अगर हम पाँच साल का भी डेटा निकाल लेते हैं तो आपको कम से कम ट्वेंटी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न मिला। सोच लो ट्वेंटी थाउजेंड का परसेंट का रिटर्न मिला आपको कितने में, तो लगभग फाइव ईयर में। मुझे लगता है साल दो साल में ही, मुझे लगता है कि मतलब केवल एक साल में या दो साल में ही आपको लगभग काफ़ी बड़ा, मतलब हज़ारों परसेंट रिटर्न में आप खेल रहे होगे। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ ये आपको इंडिविजुअली नहीं मिलने वाला। सोचो आपको क्या लगता है कि आपको पाँच साल में लगभग ट्वेंटी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न मिलेगा? गलत, ऐसा नहीं है। ये आपको एटी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न मैं आपको डिवाइड करके दिखाया। सोच लो अब होता क्या है कि एक साल हम किसी भी स्टॉक को होल्ड करते हैं और हम सोचते हैं भाई केवल मेरा पैसा डबल हो जाए बस, और कुछ भी नहीं चाहिए मुझे भगवान से, मेरा पैसा दो हंड्रेड परसेंट, टू हंड्रेड परसेंट हो जाए और कुछ भी नहीं चाहिए मुझे भगवान से, थ्री हंड्रेड परसेंट का रिटर्न मिला और कुछ भी नहीं चाहिए। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है एक साल में आप जो है टेन थाउजेंड परसेंट से भी ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हो? टेन थाउजेंड परसेंट से भी ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हो, वो भी केवल एक साल में। और ये कोई बड़ी बात नहीं है, टेन थाउजेंड, समझ रहे हो ना, ये चिल्लर है, ये पैकेट में लेके लोग घूमते हैं। सोचो इतना बड़ा। तो यही होता है लंबे समय का कंपाउंडिंग का खेल। कंपाउंडिंग यही है, इस वजह से आपको दिखाया जा रहा है भाई एटी थाउजेंड के आसपास। ये कंपाउंडिंग की वजह से आपको रिटर्न देखने को मिलता है ना। तो पिछले यहाँ पर देख सकते हैं आपको, यहाँ पर अगर देखो टू थाउजेंड टेन से अगर देख लेते हैं तो कितना रिटर्न देखने को मिला, केवल टेन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न। सोच लो टेन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न। और फिर यहाँ से देख सकते हैं टू थाउजेंड टेन से अगर हम अभी तक देखते हैं तो कितना देखने को मिला, ज़्यादा नहीं, सेवन हंड्रेड परसेंट का रिटर्न देखने को मिला। क्यों? यहाँ से यहाँ सेवन हंड्रेड परसेंट, यहाँ से यहाँ टेन थाउजेंड परसेंट, कितना हो जाएगा भाई, इलेवन थाउजेंड परसेंट के आसपास। ये लोगों का कैलकुलेशन होता है, ये कैसा कैलकुलेशन होता है, तो ये सिंपल होता, इसको बोलते हैं सिंपल इंटरेस्ट। और इस यहाँ देखो हम इस हमने इसको डिवाइड किया तो ज़्यादा अच्छा रिटर्न नहीं मिला, लेकिन लंबे समय को जोड़ दिया हमने तो भाई अरबपति बन जाओगे। ये होता है कंपाउंडिंग का पावर।
और उसी तरीके से HDFC bank ने भी काफ़ी अच्छा और काफ़ी बड़ा मुनाफा दिया है। ये सारे इतने मजबूत बैंक हैं जिसको हिला हिला पाना बहुत ही बहुत ही परेशानी वाली बात है। लेकिन अगर आप देखोगे पिछले, अगर मैं आपको बोलूँ वन ईयर में ये बैंक ने कुछ खास रिटर्न नहीं दिया, थर्टी फोर परसेंट का रिटर्न दिया, केवल थर्टी फोर परसेंट का रिटर्न दिया है। और कोटक महिंद्रा बैंक ने भी कुछ खास रिटर्न नहीं दिया, लेकिन एक ऐसा बैंक है जो लगभग अभी के हिसाब से, अभी के हिसाब से बोलूँ तो कोटक और HDFC bank से भी ज़्यादा मुनाफा निकाल के दिया है, जिसका शेयर का प्राइस आज के डेट में देख सकते हैं one thousand two hundred seventy four, मतलब वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास दौड़ रहा, लगभग सिक्स परसेंट के आसपास अपर सर्किट भी है। अगर आप वन मंथ में देखोगे तो ये बैंक ने लगभग ट्वेंटी नाइन परसेंट का रिटर्न दिया है, और जो कि HDFC bank ने आपको वन ईयर में पिछले एक साल में वो निकाल के दिया। पिछले वन ईयर का अगर डेटा यहाँ पर देखोगे तो ये बैंक ने देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल के दिया, हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल के दिया है ये बैंक ने। और काफ़ी अच्छा देखिए इसमें आपको गिरावट भी देखने को मिली थी। देखिए ये शेयर का प्राइस कहाँ तक गया था आप बिलीव नहीं कर सकते हैं, थाउजेंड देख सकते हैं वन थाउजेंड टू हंड्रेड को इसने क्रॉस कर दिया था, वन थाउजेंड टू हंड्रेड को इसने क्रॉस कर दिया था, लेकिन फिर इतना नीचे गिर चुका था ये स्टॉक, देख सकते हैं थ्री हंड्रेड के आसपास ये स्टॉक गिर चुका था। मैं आपको बोलूँगा भाई मैंने ये जब बैंक के ऊपर मैंने जब फोकस किया ना तो मतलब कंपनी को जब मैंने एक बार देखा तो मुझे सही लगा, बहुत ही सही लगा। मुझे लगा कि ये स्टॉक है जो बड़ा मुनाफा निकाल के दे सकता है। और उसके बाद आज के रेट में काफ़ी अच्छा मुनाफा हो रहा है, जिस बैंक का नाम भी बताऊँगा। तो सबसे पहले हम प्रॉफिट रेवेन्यू को देखेंगे भाई, रेवेन्यू जो कंपनी का जो कोर बिजनेस है वहाँ से कितना कंपनी जो है अर्न कर लेती है। तो यहाँ पर अगर आप सही तरीके से नज़र डालेंगे तो ये आपको बताया जा रहा है two thousand thirteen, fourteen, fifteen और ये आपको बताया जा रहा है सिक्सटीन, लेकिन यहाँ पर आपको सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन का नहीं बताया जा रहा, सही है, नहीं बताया जा रहा। देखो जितना डेटा अवेलेबल है उतना ही मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, बीच में कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से। लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो 2013 में कंपनी को कितना प्रॉफिट हो रहा था, 410 करोड़, फिर देख सकते हैं 565 और फिर फाइनली कंपनी जो है 1000 करोड़ से भी ऊपर जा चुका था। मतलब कंपनी को एक्सेलेंट प्रॉफिट देखने को मिल रहा था, सही है। और बीच में काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हुआ था कंपनी को। अब यहाँ पर देखिए कंपनी को प्लेज रखना पड़ गया था, इस वजह से तो यहाँ पर गिरावट देखने को मिली थी काफ़ी ज़्यादा, जो तभी तो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक केवल आपको मिल रहा था थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ के आसपास। सोचो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक थ्री सिक्सटी के आसपास देखने को मिला था। और प्रमोटर्स के पास अगर देखेंगे तो पहले थर्टी वन परसेंट के आसपास था, जिसमें से सेवन परसेंट के आसपास जो है प्लेज रखा गया था। लेकिन फिर इन्होंने क्या किया कि पूरा प्लेज जो है अभी के आसपास देखो टू थाउजेंड ट्वेंटी में आपको बताया जा रहा, यहाँ देख सकते हैं सितंबर दिसंबर में उन्होंने क्या किया, प्लेज हटा दिया, प्लेज हटा दिया है ही नहीं। लेकिन प्रमोटर्स ने अपनी थोड़ी सी हिस्सेदारी भी घटा ली। लेकिन अभी और उसके बाद फॉरेन वालों के पास देखोगे तो फॉरेन वाले के पास कितना है तो लगभग थर्टी टू परसेंट के आसपास है। यहाँ देख सकते हैं thirty two, sorry thirty two point seven eight, seven eight के आसपास, मतलब बोल सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली थर्टी थ्री परसेंट के आसपास है कि नहीं है। काफ़ी अच्छे यहाँ पर देखने को मिली। मतलब प्रमोटर्स ने, सॉरी प्रमोटर्स ने यहाँ देखिए फॉरेन वालों के पास कितना था, ट्वेंटी सिक्स परसेंट के आसपास था, और आज के रेट में यहाँ पर कितना थर्टी थ्री परसेंट के आसपास देखने को मिला। मतलब कम काफ़ी अच्छा यहाँ पर जो है माल उठाया गया है बैंक में। डोमेस्टिक वालों की बात कर लेते हैं तो भाई डोमेस्टिक वालों ने भी माल उठाया, देख सकते हैं पहले फिफ्टीन परसेंट था, आज के डेट में देख सकते हैं नाइनटीन परसेंट है।
तो मतलब डोमेस्टिक वालों ने भी माल उठाया, फॉरेन वालों ने भी माल उठाया और प्रमोटर्स ने भी जितना प्लेज था उसको हटाया। और पब्लिक के पास देखेंगे तो भाई पब्लिक को क्या मिला होगा, पब्लिक को कुछ नहीं मिला होगा। पब्लिक को पहले कितना था, twenty six percent, twenty seven percent, आज के डेट में देख सकते हैं केवल 19% के आसपास। देखो भाई कभी भी अगर कोई अच्छी कंपनी आपको अगर आपको प्रॉफिट देने वाली होती है तो जितने इंस्टीट्यूशनल वाले होते हैं ना वो सारा माल खरीदने की कोशिश करते हैं जितना हो सकता है, सोच लो जितना हो सकता है। और बिज़नेस में आपको थोड़ा बहुत बोरिंग देखने को मिल जाएगा। देखो बोरिंग इस वजह से देखने को मिलेगा क्योंकि बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक है और जब बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक होता है तो इनको बोरिंग वगैरह लेना पड़ जाता है। बोरिंग पहले देख सकते हैं सिक्स हंड्रेड टू थाउजेंड के आसपास था, आज के डेट में देख सकते हैं थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास देखने को मिला, सही है। देख सकते हैं सिक्स हंड्रेड से थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास पहुँच चुका है स्टॉक, मतलब काफ़ी ज़्यादा। रिजर्व पहले देख सकते हैं थ्री हंड्रेड के आसपास था, आज के डेट में फोर थाउजेंड के आसपास देखने को मिला, मतलब रिजर्व भी बढ़ा है, वो भी अच्छी बात यहाँ पर देखने को मिली है। और यहाँ पर देख सकते हैं टोटल असेट वगैरह बताया जा रहा है, जो पहले वन थाउजेंड के आसपास था, आज के डेट में देख सकते हैं फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास है। मतलब कंपनी धीरे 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 प्रॉफिट करने की कोशिश कर रही है। और यहाँ पर देखेंगे कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग बिजनेस, देखो कंपनी के पास कैश होना चाहिए। कैश क्यों होना चाहिए भाई? क्योंकि कैश नहीं होगा तो कंपनी आगे काम कैसे करेगी। कैश तो पहले कुछ नहीं था, कैश नेगेटिव में था, लेकिन फिर कंपनी के पास देख सकते हैं कैश है। ये होता क्या है कि कंपनी का जो कोर बिजनेस है उसके बाद यहाँ पर कैश बचता कितना भाई, का जो शेयर होल्डर है उनको डिविडेंड देने के लिए ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है तो बोनस देने के लिए, और ज़्यादा है तो भाई बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए कुछ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने साफ साफ लिखा था, लगभग दस महीने हो गए ये वीडियो मैंने बनाया था, दस महीने हो गए पूरे, मतलब काफ़ी पहले मैंने ये वीडियो बना रखा था। और साफ साफ मैंने लिखा था बैंकिंग सेक्टर में आउट परफॉर्म करने वाला, देख सकते हैं कोटक बैंक को छोड़ को पीछे छोड़ेगा, सही है, करेगा। ये देख सकते हैं छोटा वाला शेयर, मतलब काफ़ी अच्छा मुनाफा देने की कोशिश करेगा। दस महीने पहले मैंने ये वीडियो बनाया था, देख सकते हैं पब्लिक का रिएक्शन काफ़ी अच्छा था, केवल जो यहाँ पर देख सकते हैं दो तीन परसेंट लोगों ने ही मतलब डिसएग्री थे, ऐसे हम बोल सकते हैं। और देखिए जो भी मैंने बोला था एकदम साफ साफ बोला था भाई। देखो मेरा देखिए बोलने का थोड़ा स्टाइल अलग अलग होता है सबका। देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, टीचर सभी होते हैं, टीचर सभी होते हैं, लेकिन एक्सप्लेन करने का तरीका सबका अलग अलग होता है, याद रखो। और जिसका एक्सप्लेनेशन में दम है ना भाई, वही असली प-, मतलब आपको मैं बोलता हूँ असली काम आपको करके दिखाता है भाई यही, मतलब हाँ तो हाँ और ना तो ना, सीधी बात होती है उस तरीके से। यहाँ पर देखेंगे
अगर आप बैंकिंग सेक्टर में इंटरेस्टेड हो या आपने किसी भी बैंक का शेयर खरीदा है तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा बैंक का स्टॉक पैटर्न बताने वाला हूं जो अगर आपके पास है तो आप बिल्कुल सेफ हो। अगर आपने नहीं खरीदा तो आप उसको खरीद भी सकते हो, क्योंकि वो बैंक आने वाले दिनों में आउट परफॉर्म कर सकता है। तो वो बैंक का नाम आपके सामने आ चुका है एयू स्मॉल फाइनेंस लिमिटेड, ठीक है। तो अगर आपने ये बैंक में निवेश किया है तो मेरे ख्याल से आपको होल्ड करना चाहिए, बिल्कुल आपको यहाँ पर बेचना नहीं चाहिए। और हाँ, किसी ने अगर हाई प्राइस पे, थोड़ा भी अगर हाई प्राइस पे खरीदा तो मैं बोलूँगा होल्ड कीजिए। अगर आपने नीचे प्राइस पे खरीदा, अगर आप बेचना चाहते हो तो मैं बोलूँगा नहीं, ये टाइम बेचने का नहीं है, अभी और बड़ा प्रॉफिट जनरेट करने का टाइम है।
तो देख लिया आप लोगों ने तब शेयर का प्राइस कितना चलता था, यहाँ पर देख सकते हैं तब लगभग 400 देख सकते हैं 92 के आसपास ये स्टॉक चल रहा था, 400 500 के आसपास। और जब मैंने ये बोला था डेट में 10 महीने पहले, तब ये शेयर का प्राइस लगभग 400 के आसपास वापस गिर चुका था।
तो मैंने ये वीडियो कब बनाया था देख सकते हैं, 9 अप्रैल 2020 को वीडियो बनाया था। तो ये देखिए मैंने ला दिया, यहाँ पर चार्ट पैटर्न सेट कर दिया। लगभग फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास शेयर का प्राइस चल रहा था ना, देख सकते हैं फोर नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास, 9 अप्रैल सेम डेट है, एकदम एग्जैक्ट सेम डेट है। सोचो तब शेयर का प्राइस कितना चला था, लगभग 500। यहाँ पर भी चार्ट देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद ये अप्रैल बताया जरा, अप्रैल का बाद अगर देखोगे तो यहाँ पर गिरावट देखने को मिली थी भाई। यहाँ पर देख सकते हैं मई आते आते टू थाउजेंड ट्वेंटी में देख सकते हैं ट्वेंटी टू मई को लगभग स्टॉक थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन के आसपास हो चुका था, मतलब फोर हंड्रेड के आसपास हो चुका था, हंड्रेड रुपीज़ के आसपास गिरावट देखने को मिला। लेकिन नुकसान किसको हुआ? नुकसान उनको हुआ जो जल्दबाजी में पैसा कमाना चाहते हैं। बाकी सब लोगों को यहाँ पर देख लीजिए कितना बड़ा मुनाफा देखने को मिला, आराम से भाई 200% से भी ज़्यादा मुनाफा देखने को मिला उनको, आराम से बिंदास। कोई टेंशन वाली बात हुई क्या? कोई टेंशन वाली बात नहीं हुई। तो उसीलिए मैं आपको बताता हूँ, कोई स्टॉक में अगर 10%, 20% या 30% की गिरावट देखने को मिल रही है तो एकदम टेंशन मत लो। मैंने वीडियो में क्या बोला जो मैंने आपको बताया था, तब शेयर का प्राइस कितना था, 500, सही है, 500 था। तब मैंने क्या बोला था आपको, भाई अगर आपने ये शेयर खरीदा तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने और हाई प्राइस पे खरीदा, ये भी मैंने बोला कि अगर आपने इसको हाई प्राइस पे भी खरीद रखा है तो भी बेचने की कोशिश ना करें। सोच लो, मैंने बोला था ना, चाहे जो भी हो आपको ये स्टॉक जो है आउट परफॉर्म करके दिखाएगा। और देखिए आज ये स्टॉक लगभग 1300 के आसपास देखने को मिल रहा है और आने वाले दिनों में यही स्टॉक आपको 1500 के आसपास भी देखते हुए नजर आएगा, जहां पर HDFC bank का शेयर प्राइस आपको देखने को मिल रहा है। तो ऐसे ऐसे आपको जो है गाइडेंस वगैरह दिया जाता, बताया जाता कहाँ कैसे कैसे काम करना है। और अगर आप इसी तरीके से हमारे साथ जुड़ के अगर आप कुछ बड़ा मुनाफा कमाना करना चाहते हो तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हो, सही है। और हमारे पास जुड़ सकते हो नॉलेजेबल पेड सर्विस के लिए, नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो के लिए। एक बार ध्यान से मैं आपको बोल देना चाहता हूँ, नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो के लिए, सही है, फ्री नहीं है, नॉलेजेबल पेड है, पोर्टफोलियो है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये ऊपर में जो नंबर दिख रहा है, इस नंबर पे आप केवल एक मिस कॉल मार दीजिए, आपको कांटेक्ट कर लिया जाएगा। बाकी जो नीचे में नंबर दिख रहा है, अगर आपको कांटेक्ट नहीं किया गया तो आप यहाँ पर एक व्हाट्सअप कर दीजिए, आपको कांटेक्ट कर लिया जाएगा। लेकिन कभी-कभी हो सकता है एक या दो दिन आपको रिप्लाई देने में टाइम लग जाए, लेकिन रिप्लाई जरूर दिया जाएगा, सही है। तो मैं आपको यही बोलूँगा, कोई भी सेक्टर हो, मैं आपको बताना चाहता हूँ, देख सकते हैं आईटी सेक्टर होते हैं, ऑटो सेक्टर होते हैं, स्टील सेक्टर होते हैं, और भी बहुत सारे होते हैं भाई, है कि नहीं है, फार्मा सेक्टर होते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये देखिए अब आईटी सेक्टर में आप देख सकते हैं, मान लीजिए टोटल ट्वेंटी कंपनी है, हम ट्वेंटी तो नहीं खरीद पाएंगे, अभी बीस कंपनी है, बीस में से हमें कितना खरीदना, हमें केवल एक ही खरीदना है, क्योंकि और भी तो बहुत सारे सेक्टर वगैरह है ना, है कि नहीं है। तो एक या चलो आप दो खरीद लेते हो, सही है, केवल दो। लेकिन भाई ये बीस में से कौन सी दो कंपनी आपको आउट परफॉर्म करके दिखा सकता है। जैसे देखिए बैंकिंग सेक्टर था तो मैंने किसने बोला था, फेडरल बैंक को मैंने बोला था खरीदने के लिए, याद है मुझे अभी भी, फेडरल बैंक को मैंने बोला था फोर्टी फाइव रुपीज़ में, वो भी आपको आउट परफॉर्म करके दिखा रहा। तो ऐसे स्टॉक को चूज करो जो हाई क्वालिटी हो और अंडर वैल्यूड हो, तब कोई माई का लाल जो है आपको लॉस नहीं देगा। याद रखिएगा ये दो चीज़ मैं आपको फार्मूला बताता हूँ, हाई क्वालिटी होना चाहिए और अंडर वैल्यूड होना चाहिए वो स्टॉक, उसके बाद तो आपका प्रॉफिट का प्रॉफिट, सोच रहा हूँ ना, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। बाकी आपकी मर्जी भाई, फिर भी मैं आपको बोलूँगा किसी पर ब्लाइंडली बिलीव ना करें, दो मिनट का खुद का रिसर्च करें और उसके बाद बाय या सेल करें, है कि नहीं। किसी के ऊपर ब्लाइंडली क्यों बिलीव करना भाई, कल को नुकसान हो जाएगा तो, है कि नहीं है। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो भाई। इंडिया का देख सकते हैं नंबर वन आपको स्टॉक ब्रोकरेज हाउस तो आपको बताया जा रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप N S C, B S C, mutual fund, हर जगह आप माल खरीद सकते हो, यहाँ पर हर जगह माल खरीद सकते हो, जो कि अच्छी बात है भाई। और यहाँ पर डीमेट अकाउंट ओपन करने में लगता है बिल्कुल फ्री, डीमेट अकाउंट फ्री में ओपन होता है, डिलीवरी चार्जेस फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में, सही है। और एक ग्रुप है जहाँ पर आपको ऐड किया जाता है, वो भी केवल फ्री में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं बहुत ही आसानी से।